और अब sadhvi pragya Thakur से जुड़ी हुई बातों पर, खबरों पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी संजीव त्रिवेदी हैं। संजीव, बहुत स्वागत है आपका। sadhvi pragya Thakur पर हमने देखा कल से ही डेवलपमेंट्स हो रही हैं संजीव, वो लगातार कल से चुनाव प्रचार में जुट गई हैं और लोगों के सेंटिमेंट से खेलने की यहाँ पर कोशिश है, सेंटिमेंटली उनको अपनी तरफ और आकर्षित करने की कोशिश है। वैसे भी भोपाल सीट की अगर हम बात कर ले तो यहाँ पर कौन बड़ा हिंदू, इसको लेकर लड़ाई हो रही है। एक तरफ भगवाधारी है, दूसरी तरफ आप देखिए एक से एक आ, आ, जो प्रत्याशी हैं कांग्रेस के वो भी यहाँ पर आ रहे हैं, साधु संत भी यहाँ पर आ रहे हैं कांग्रेस के सपोर्ट में। तो देखने वाली बात होगी कि आखिर किसका सेंटिमेंट कितना काम आता है, कौन बड़ा हिंदू, ये प्रूव करने की जब बात आती है तो साध्वी अपने जेल के दिनों के बखान से भी पीछे नहीं हट रही हैं। और एक बहुत ही विवादित बयान जो उन्होंने कल दे दिया वो ये कि hemant karkare देशद्रोही था, देशद्रोह का उसने काम किया है, जबकि पूरा देश उन्हें शहीद मानता है।
देखिए वंदना, सियासत में ये होता है कि जो जिसके साथ जनता सिंपथाइज करती है इलेक्शंस के दौरान तो उन्हें वोट भी देती है, और लोकसभा इलेक्शंस में इस तरह की भावनाएं बहुत हावी होती हैं, काम करती हैं। आप जिससे नीचे जाती हैं, जैसे विधायक का चुनाव हो या उसके नीचे पंचायत स्तर पर, तो वहाँ मुद्दे बहुत प्रभावी होते हैं, लेकिन यहाँ भावनाएं प्रभावित होती हैं। और ऐसे में sadhvi pragya का आना ये स्टर अप करता है, इमोशंस को स्टर अप करता है, क्योंकि sadhvi pragya का अपना एक बैकग्राउंड है। लेकिन दूसरा पक्ष जो है वो ये है कि भोपाल का जो वोट बैंक है और वोटर बेस है, उसको आप अगर देखें, 18 लाख वोटर्स में 4.5 लाख मुसलमान हैं और वो मुसलमान सामने सीधे कांग्रेस को वोट देने जा रहे हैं।
मुस्लिम है, हम्म,
बावजूद इसके कि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बेस है वहां पर कांग्रेस का, उन्नीस सौ नवासी से लेकर आज हम 2019 में है, पिछले 30 सालों से भारतीय जनता पार्टी के पास वो सीट इसीलिए है क्योंकि कहीं ना कहीं हर बार वो चुनाव कम्युनल टर्न ले लेता है और उसके बाद मेजॉरिटी वर्सेस माइनॉरिटी हो जाता है और उसका लाभ हो जाता है खास तौर पर भारतीय जनता पार्टी को।
बिल्कुल, हम्म,
अब ये करने की क्या कोशिश है sadhvi pragya का आना, और इसमें बहुत से लोग कह रहे हैं कि जी हाँ, और वो आने के बाद उसी तरह के बयान वो दे रही हैं। अब ऐसा लगता है कि ये एक ब्लूपर है, पॉलिटिकल ब्लूपर कह सकते हैं कि वो बोलते बोलते hemant karkare में चली गई, जिसे ये ये देश शहीद मानता है। और वो तस्वीरें आप भूल नहीं सकती हैं जब मुंबई अटैक के दौरान वो हेलमेट पहन करके होटल के भीतर जा रहे होते हैं और उसके बाद वो खबर आती है कि वो मारे गए, और वो बहुत ही भावनात्मक क्षण था इस पूरे देश के लिए।
बिल्कुल,
hemant karkare एक अच्छे पुलिस ऑफिसर के रूप में उस वक्त तक पहचान बना चुके थे और जिस तरह से वो इन्वेस्टिगेट कर रहे थे, बहुत सवाल उठे थे कि क्या उन्हें मार दिया गया था।
हम्म,
लेकिन ये सारी बातें जो हैं अब रह गई थी। एक बार फिर से ये राजनीतिक प्रश्न खड़ा हो गया है आज के देश में। अगर sadhvi pragya जो हैं वो राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो वो उंगली कैसे उठा सकती है hemant karkare पर?
हम्म, हम्म, हम्म,
केवल उनको व्यक्तिगत रूप से कुछ शिकायतें हैं अगर hemant karkare का, तो क्या उनके मृत्यु के लिए उन्होंने मनाया था, कामना की थी? ये सारी बातें वो अपने बयान में बोल रही हैं।
बिल्कुल, उन्होंने उन्होंने ये बात कहा भी है। आ, संजीव, अगर हम उनका पूरा बयान सुनेंगे तो वो कहते भी हैं कि तुम्हारा सर्वनाश हो जाएगा, मैंने ये बातें hemant karkare से कही और ठीक सूतक लगा सवा महीने बाद hemant karkare को आतंकियों ने मार गिराया। लेकिन आ, एक और अहम बात यह हो जाती है, अगर हम इसको बड़े परिप्रेक्ष्य में देखें संजीव, भारतीय जनता पार्टी जिसका मुद्दा है राष्ट्रवाद, जिसका मुद्दा है शहादत, आप शहादत पर वोट दीजिए, आप राष्ट्रवाद पर वोट दीजिए, आप देशभक्ति पर वोट दीजिए, एक तरफ इस तरीके की बातें प्रधानमंत्री खुद ही बोलते आए हैं, वहीं दूसरी तरफ यहां पर क्या एक विरोधाभास नहीं क्रिएट हो रहा है? पूरा देश शहीद मान रहा है। शाहनवाज हुसैन से भी जब बातचीत करने की कोशिश की गई, उन्होंने कहा कि जो शहीद है उन सबको पूरा देश शहीद मानता है, तो एक विरोधाभास से स्थिति यहाँ पर नहीं पैदा हो गई है?
जी हाँ, भारतीय जनता पार्टी के लिए इन प्रश्नों का जवाब देना जरा मुश्किल हो जाएगा जब बार बार उन्हें कुरेदा जाएगा क्या hemant karkare शहीद नहीं हैं, ये सवाल जब किया जाएगा, क्योंकि ऐसा प्रज्ञा ठाकुर मानती हैं, तो भारतीय जनता पार्टी ये नहीं कह सकती है।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये एक विरोधाभास है जिसको झेलना पड़ेगा। लेकिन हो सकता है कि वो लोकल कंजम्पशन के लिए स्थानीय स्तर पर ये बात जो है वो कितनी फैलती है, प्रज्ञा ठाकुर के समर्थन में कितना सिंपथी आता है, उसके लिए ये बात कही हो प्रज्ञा ठाकुर ने। लेकिन आप जानती हैं आज की तारीख में तो ये बातें ट्रैवल करती हैं और ये प्रश्न जरूर खड़ा हो गया है।
हम्म।
अब दूसरा पक्ष हम लें तो कांग्रेस क्या कर रही है?
हम्म। हम्म।
कांग्रेस ने बहुत ही चालाकी से, वंदना, किसी भी ऐसी बात पर प्रतिक्रिया नहीं देना है, ये तय कर लिया है। कांग्रेस पार्टी ने तय किया है कि अब कुछ भी ऐसी बात जो प्रज्ञा ठाकुर कहती हैं या राष्ट्रवाद का जो डिबेट है उसमें हमारे प्रवक्ता तक नहीं जाएंगे और इसीलिए दिग्विजय सिंह ने इसके ऊपर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो फोकस कर रहे हैं अपने सपोर्ट बेस पर और अपने बयानों से, अपने अटरेंसेस से कोई वोट बढ़ जाए भारतीय जनता पार्टी का और कम्युनल टर्न ले ले, ये ऐसा नहीं चाहते हैं और इसीलिए ये खामोशी जो है ये कायम रहेगी।
हम्म। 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 हम्म।
अब देखते हैं कि भारतीय जनता पार्टी उन्हें रोकती है।
और शायद इसी इसी वजह से दिग्विजय सिंह ने किसी भी तरीके का कोई, जब उनसे सवाल पूछा गया तो सवाल से बचते नजर आए थे।
बिल्कुल, अब sadhvi pragya के लिए ये सोचना है कि मैं अपने लिए भावनाओं का संचार करने के लिए ये चुनाव लड़ रही हूं, क्योंकि उन्हें केसेस भी अभी फेस कर रहे हैं, यूएपीए के तहत उनके ऊपर केसेस हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, और एक और अहम बात इसमें एक और आज जो हो गई है वो ये कि मालेगांव ब्लास्ट में जो पीड़ित परिवार है उसने भी एक याचिका दाखिल कर दी है एनआईए कोर्ट में संजीव, और ये कहा है कि आप हेल्थ ग्राउंड्स पर अगर जमानत लेकर बाहर चली जाती हैं कि आप जेल में नहीं रह सकती, तो आप हेल्थ ग्राउंड्स पर चुनाव कैसे लड़ सकती हैं? ये भी बहुत इंटरेस्टिंग बनाता है इसको।
देखिए, हेल्थ ग्राउंड पर बेल लेकर के आप चुनाव लड़ सकती है या नहीं लड़ सकती हैं, ये कोर्ट तय करेगा। लेकिन कोई आरोपी चुनाव लड़ सकता है या नहीं लड़ सकता है, इस पर पोजीशन बहुत ही क्लियर है।
बिल्कुल।
You are innocent till proved guilty, यानी कि आपने वो दृष्टांत भी देखे होंगे कि जेल से लड़ते हैं लोग चुनाव और जेल से जीतते भी हैं और इसके गलत उदाहरण भी हैं, कई बाहुबली जीतते हैं और इसके बहुत अच्छे उदाहरण भी हैं।
हम्म।
जॉर्ज फर्नांडिस ने 1977 में जेल से, और वो उनका हथकड़ी पहना हुआ वो तस्वीर आपको याद होगा, और उन्होंने जेल से ही चुनाव जीता था।
बिल्कुल।
तो कहीं कोई रोक नहीं है, एक आरोपी चुनाव जरूर लड़ सकता है, लेकिन उन्हें बेल कर दिया गया है और वो बेल का मिसयूज हो रहा है क्या, उसके ऊपर शायद कोर्ट फैसला ले।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जहां तक सवाल उनके चुनाव लड़ने न लड़ने का है, तो मुझे नहीं लगता कि आज की तारीख में उन पर कोई कानूनी रोक हो सकती।
हम्म। लेकिन जिस तरीके से विवादित बयान यहाँ पर sadhvi pragya दे रही है, देखने वाली बात होगी क्या उनको जनता का प्यार मिलता है या फिर अपने आप में ये बहुत बड़ा चुनावी मुद्दा राष्ट्रीय स्तर पर बन जाता है और प्रधानमंत्री मोदी तक ये प्रश्न पहुंच जाता है कि आप hemant karkare को शहीद मानते हैं या नहीं मानते हैं। देखने वाली बात होगी। संजीव, बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए।